इस वीडियो में मैं आप लोगों को AVL tree के अंदर Rotation के बारे में बताऊंगा और ये बताऊंगा कि AVL tree के अंदर Rotation क्यों करने की ज़रूरत पड़ती है insertion के बाद। अब यहाँ पर AVL tree कुल मिलाकर क्या होता है कि यार हम लोग अपने ट्री को एक बैलेंस ट्री के रूप में देखना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि हमारा ट्री जो है एक तरफ को भाग रहा है या दूसरी तरफ को भाग रहा है, ये नहीं चाहिए हमको। हमको एक खूबसूरत सा ट्री चाहिए, ऐसा ट्री चाहिए जिसको देखकर मज़ा आ जाए। जैसे कि ये है यार, यहाँ पर देखो एक बड़ा खूबसूरत सा ट्री नीचे बना हुआ है। तो इस तरह के ट्री हमें चाहिए, ना कि हमको कुछ ऐसे ट्री चाहिए कि यार इस दिशा में भाग रहे हैं या फिर सिर्फ इसी दिशा में nodes दिखाई पड़ रहे हैं। वो ट्रीज़ हमको नहीं चाहिए, हमें इस जैसे ट्रीज़ चाहिए जो कि देखकर हमको आनंद दे सकें हमारी आंखों को। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि अलग-अलग तरह के रोटेशंस क्या होते हैं AVL tree के अंदर और उनको क्यों किया जाता है। सबसे पहले बात करूंगा LL Rotation की, लेकिन LL Rotation की बात करने से पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि क्यों करें LL Rotation। ठीक है, आप लोग का ये सवाल होगा कि यार ये LL Rotation है तो है क्यों। तो देखो यार, हम किसी भी तरह का Rotation एक AVL tree में करते हैं वो इसलिए करते हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि जो हमारा ट्री है उसके किसी भी नोड का बैलेंस फैक्टर ख़राब हो insertion के बाद। अब एक चीज़ की गारंटी तो हम लोग दे सकते हैं कि यार अगर मेरे पास यहाँ पर एक नोड है, मान लो, ठीक है, मान लो मैं यहाँ पर एक नोड बना देता हूँ आप लोगों के लिए और आप लोग देखना मैं बना रहा हूँ नोड को। मान लो यहाँ पर मैंने सेवन बनाया और यहाँ पर मैंने एक एरो लगाया और सात से छोटा कोई नंबर बोलो, सात से छोटा पाँच होता है, पाँच यहाँ पर जो है मैं ऐसे बना दूंगा। अब मान लो मैं कहता हूँ कि ये ट्री एक AVL tree है, सच या झूठ आप लोग बताओ, तो ये है ट्रू, ठीक है, it's an AVL tree, तो ये एक AVL tree है। अब ये क्योंकि एक AVL tree है, अब मैं कहूँ क्यों है ये AVL tree यार, क्यों AVL tree है यार? ये AVL tree इसलिए है क्योंकि बैलेंस फैक्टर जो है इसका, इस, इसका मॉड ऑफ बैलेंस फैक्टर क्या है इस वाले नोड का, वन है, क्योंकि इसके राइट में जो है वो ज़ीरो है, लेफ्ट में जो है वन नोड है, यहाँ पर ज़ीरो है बैलेंस फैक्टर। तो हमने कहा था कि जो बैलेंस फैक्टर है वो या तो हमारा माइनस वन या ज़ीरो या वन होना चाहिए, यानी कि मॉड ऑफ जो बैलेंस फैक्टर है वो हमारा मैक्सिमम वन हो सकता है, ज़ीरो हो तो बहुत अच्छी बात है, वन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये वन है, ये एक बहुत अच्छा AVL tree है। लेकिन यहाँ पर सिचुएशन को थोड़ा सा बिगाड़ते हैं। बिगाड़ेंगे कैसे? Insertion करके। मान लो ये फोर आता है, फोर कौन है? फोर बिल्कुल भी प्रगति से खुश होने वाला आदमी नहीं है। कौन है? फोर बिल्कुल भी प्रगति से खुश होने वाला आदमी नहीं है। वो कह रहा है मेरे को भी आना है यहाँ पर। क्या कह रहा है फोर? फोर कह रहा है मेरे को भी यहाँ पर आना है। मैं यहाँ पर फोर बना देता हूँ। तो ये है हमारा फोर। फोर बिल्कुल भी प्रगति से खुश होने वाला आदमी नहीं है। ये कह रहा है मेरे को भी आना है, मेरा भी पूरा अधिकार है इस AVL tree के अंदर घुसने का। लेकिन सात और पाँच परेशान हो जाते हैं, कहते हैं यार अगर चार आ गया, सात बोल रहा है कि यार अगर चार आ गया तो मेरा तो बैलेंस फैक्टर बिगड़ जाएगा। पाँच कहता है तू चिंता मत कर, कुछ ना कुछ करेंगे। क्या कहता है? चिंता मत कर, कुछ प्रबंध करेंगे। ठीक है, तो क्या हुआ, फोर जैसे ही इंसर्ट होगा यहाँ पर, फोर की तो ये जगह बनती है, तो फोर बोलेगा भाई मुझे तो मेरी जगह चाहिए नियमों के हिसाब से, मैं अपनी जगह पर आकर फिट हो गया हूँ, मुझे किसी से कुछ नहीं लेना देना, मैं अपनी जगह पर खुश हूँ, मेरा बैलेंस फैक्टर जीरो है। अब पाँच और सात तुम दोनों देख लो अपना अपना कि क्या करना है। अच्छा तो नहीं किया फोर ने, लेकिन उसके बाद भी पाँच और सात को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा और पाँच और सात एक रणनीति बनाते हैं और उस रणनीति का नाम है एल एल Rotation. अब ये रणनीति जो बना रहे हैं पाँच और सात, वो क्यों बना रहे हैं, सबसे पहले ये चीज़ देखो यार। पाँच और सात रणनीति इसलिए बना रहे हैं क्योंकि पाँच और सात चाहते हैं, पाँच और सात बहुत ही दिल से चाहते हैं कि उनका जो भी बैलेंस फैक्टर है वो कम से कम हो जाए। यहाँ पर सबसे ज़्यादा दुविधा में कौन है? यहाँ पर सबसे ज़्यादा दुविधा में सात है बेचारा। कौन है? सात है बेचारा, क्योंकि सात का बैलेंस फैक्टर बिगड़ कर अभी यहाँ पर दो हो गया है, इसका एक हो गया है, लेकिन चार खुशी-खुशी यहाँ पर अपने ज़ीरो बैलेंस फैक्टर का आनंद उठा रहा है। अब पाँच और सात को मिलके कुछ ना कुछ करना है, पाँच को तो नहीं करना है, सात को करना है, उसमें पाँच उसकी मदद करेगा और चार को भी साथ देना पड़ेगा क्योंकि ये तीनों एक ही ट्री के हिस्से हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, क्या किया जा सकता है, हमको सबको बैलेंस करना है और बैलेंस करने के लिए हमें करना पड़ेगा एल एल Rotation. तो होता क्या है कि हम क्या करेंगे, हम इसका एक बैलेंस ट्री बनाएंगे। अच्छा, अगर मैं आइडियल ट्री विजुअलाइज करूं कि यार मेरा बैलेंस ट्री ऐसा दिखना चाहिए, पाँच चार और सात की मदद से अगर मैं इन तीन nodes का ट्री बनाऊं तो वो कैसा ट्री होगा। अब यहाँ पर सबसे छोटा चार, सबसे बड़ा सात, बीच का पाँच, तो पाँच यहाँ पर आएगा और पाँच यहाँ पर खुशी खुशी आकर बोलेगा कि चार तू मुझसे छोटा है। क्या बोलेगा? चार तू मुझसे छोटा है, तू यहाँ पर आ जा, और सात तू मुझसे बड़ा है, तू यहाँ पर आ जा। ये बोलेगा सात तू मुझसे बड़ा है, तू यहाँ पर आ जा, ठीक है। और ये ट्री जो है एक बहुत ही हैप्पी ट्री है। ये एक हैप्पी ट्री इसलिए है क्योंकि यार देखो यहाँ पर सारे के सारे nodes जो हैं, इसका तो ज़ीरो है, इसका वन है, सॉरी इसका वन है, इसका ज़ीरो है, इसका ज़ीरो है, तो हमने सबको संतुष्ट कर दिया। यहाँ पर हमने यहाँ पर क्या किया, सबको संतुष्ट कर दिया। कभी-कभी सबको संतुष्ट करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन यहाँ पर जो है हमने सबको संतुष्ट कर दिया है, ठीक है। तो क्योंकि हमने सबको संतुष्ट कर दिया है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर ये एक हैप्पी ट्री है। बट इस हैप्पी ट्री तक हम कैसे आएंगे, हमें क्या करना पड़ेगा, Rotation करना पड़ेगा। इस दिशा में एक Rotation करना पड़ेगा और इस दिशा में जैसे ही हम एक Rotation करेंगे तब पाँच आ जाएगा यहाँ पर और उसी के साथ साथ यहाँ पर आ जाएगा चार, यानी कि चार को बिल्कुल हिलने की ज़रूरत नहीं है, अरे उसको क्या हिलने की ज़रूरत है, उसका तो बैलेंस फैक्टर अपना ज़ीरो ही है ना। और सात बोलेगा चल ठीक है मैं यहाँ गया, तू खुश रहे और कोई सेवा हो तो बता, ठीक है। तो पाँच से जो बड़े nodes हैं वो आ गए राइट साइड पर, पाँच से छोटे nodes हो गए लेफ्ट साइड पर, और ये भी बन गया कौन, एक हैप्पी ट्री, ठीक है। तो हमें हैप्पीनेस को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है, ठीक है। हैप्पीनेस को क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है, और हमने बढ़ा ली। पहले यहाँ पर बेचारा सात परेशान हो गया था, लेकिन अब यहाँ पर सब लोग खुश संतुष्ट हैं और अपनी ज़िंदगी का आनंद ले रहे हैं। तो ये था एल एल Rotation. इसी को जो है खतरनाक तरीके से अगर मैं बोलूँ डराने के लिए आप लोगों को, तो मैं इसको एल एल Rotation बोल दूंगा और आप डर जाओगे, आपको कह रहे भाई एल एल Rotation, अरे मेरे को तो नहीं आता, मैं तो नहीं पढ़ रहा भाई, तो बड़ा खतरनाक है। ये सब चीज़ें जो है बड़ी आसान है, यही एल एल Rotation है, ठीक है। क्या है, L L Rotation. I hope कि समझ में आ गया आपको, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं एल एल Rotation के चाचा के बेटे की, यानी कि एल एल Rotation के कज़न की जो है आर आर Rotation. अब आर आर Rotation कब होगा? आर आर Rotation तब होगा जब यहाँ पर एक इस तरह का नोड मेरे पास होगा, जैसे कि मान लो मेरे पास यहाँ पर सात है और उसके बाद सात से बड़ा कोई नंबर बोलो, नौ बोल दिया आपने तो मैंने नौ लिख दिया यहाँ पर, और उसके बाद नौ से बड़ा ग्यारह जिसको मैंने यहाँ पर इस तरह से इंसर्ट कर दिया इस नोड में। मान लो इनिशियली जो है मेरे पास सिर्फ ये वाला नोड है, ठीक है, ये इत, ए, दो nodes हैं, ठीक है, और मेरे पास सिर्फ इतना ट्री है जितना मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, और इलेवन यहाँ पर आया। ये दुष्ट इलेवन ने पता है क्या किया, ये इलेवन ने रणनीति बनाई, इसने कहा यार ये ट्री जो है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे खुश लोग पसंद नहीं, कुछ लोग होते हैं ना उनको दूसरों की खुशी से दिक्कत होती है, तो ये इलेवन जो है ये उसी तरह का एक इंसान है। अब क्यों है वो मुझे नहीं पता, वो आप देख लेना, लेकिन बस मैं बता रहा हूँ और कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इसका। बैलेंस फैक्टर अगर मैं अब निकालूँ updated after after insertion of eleven in this tree, ये वाला जो ट्री है, ये जो ट्री है, मैं ज़्यादा इसको डॉटेड नहीं करना चाहता, ठीक है, मैं यहाँ पर आप लोग को सीधे सीधे यहाँ पर बताता हूँ कि ये जो हमारा सात नौ ग्यारह ये वाला जो ट्री है, अब AVL tree नहीं रहा, ये बेचारा अब AVL tree क्या हुआ, नहीं रहा। और ये बात एक अच्छी बात नहीं है कि AVL tree नहीं रहा, हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा किसी ना किसी तरह का Rotation और इसको हमें खुश करना पड़ेगा। अच्छा, बैलेंस फैक्टर्स की बात करूं अगर तो इसका वन हो जाएगा मॉड ऑफ बैलेंस फैक्टर की। आ, मैं बैलेंस फैक्टर नहीं निकालता, मैं बैलेंस फैक्टर जो है वो बैलेंस फैक्टर का मॉड निकालता हूँ, ठीक है, क्योंकि टेंशन नहीं कि भाई लेफ्ट पहले राइट पहले। कुछ लोग राइट पहले लेते हैं बैलेंस फैक्टर में, कुछ लोग लेफ्ट पहले लेते हैं। जो मैंने आपको बताया वो विकीपीडिया के हिसाब से, बहुत सारी किताबें आपको मिल जाएंगी, उसमें आपको right sub tree minus left sub tree मिलेगा, किसी में आपको left sub tree minus right sub tree की हाइट मिलेगा। बैलेंस फैक्टर की डेफिनेशन कोई स्टैंडर्ड नहीं है, मॉड जो होता है वो इंपॉर्टेंट होता है। अब इनिशियल क्या था इसका, वन था, इसका जीरो था इनिशियल, जब इलेवन इंसर्ट नहीं हुआ था तब, ठीक है। लेकिन दुष्ट इलेवन ने देखो क्या किया, ये देखो, देख रहे हो, देख रहे हो, ये दृश्य अच्छे नहीं है, ये दृश्य अच्छे नहीं है इस ट्री के लिए, ये बिल्कुल भी अच्छे दृश्य नहीं है इस ट्री के लिए, और हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इसको खुश करने के लिए। और देखो हम क्या करेंगे। अच्छा, अगर सात नौ और ग्यारह दिए जाते, सात नौ और ग्यारह दिए जाते एक ऐसे इंसान को जो कि बहुत अच्छा है जैसे कि मैं, तो वो सात नौ और ग्यारह की सहायता से कैसा ट्री बनाता यार, वो बीच वाले को बीच में रखता नौ को, और जो बड़ा है नौ से उसको इधर रखता, और जो नौ से छोटा है यानी कि सात उसको कुछ इस तरह से रखता। रखता कि नहीं रखता? आइडियली यही करना चाहिए। तो ये हमारा आइडियल ट्री हो गया। लेकिन ये दुनिया ना आइडियल नहीं है, ये दुनिया ना खुश होने वालों की नहीं है, इसीलिए ये ट्री ऐसा नहीं दिखता है। और सात को बचाने के लिए जिसका बैलेंस फैक्टर टू हो चुका है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसको बचाना होगा, हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा यार सात के लिए। तो हम क्या करेंगे, Rotation करेंगे। होगा क्या, हम कहेंगे इस दिशा में Rotation कर दो। किस दिशा में कर दो Rotation, इस दिशा में Rotation कर दो। और इस दिशा में Rotation करने के बाद ये ट्री कैसा दिखेगा, ये ट्री कुछ ऐसा दिखेगा। नौ जो है वो बीच में आ जाएगा, सात यहाँ पर आ जाएगा और जो ग्यारह है वो यहाँ पर आ जाएगा। कहाँ पर आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह यहाँ पर आ जाएगा। और ये देख रहे हो यहाँ पर, देख रहे हो कितना मस्त ट्री बना दिया मैंने, और ये हमारा आइडियल ट्री जैसा ही हो गया है। तो एक Rotation के बाद यहाँ पर क्या हुआ कि हमें हमें हमारा आइडियल ट्री मिल गया। ठीक है, क्या मिल गया हमें, हमारा आइडियल ट्री मिल गया। अब बहुत सारे लोग कहेंगे यार एल एल Rotation क्यों है ये, और ये आर आर Rotation क्यों है। देखो यार ये एल एल Rotation इसलिए है क्योंकि यहाँ पर लेफ्ट ऑफ लेफ्ट में इंसर्ट किया हमने, ये एल था ये एल था, तो एल एल Rotation. और ये आर आर क्यों है अगला वाला, ये आर आर इसलिए क्योंकि राइट में, राइट के राइट में insertion हुआ है, ठीक है, इसलिए ये आर आर Rotation है। लेकिन क्या होगा, लेकिन क्या होगा जब हमें कुछ इस तरह की परिस्थिति मिलेगी, यानी कि जो insertion होने वाला है वो होगा लेफ्ट के राइट में, यानी कि जो मेरा ट्री है वो कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, सात यहाँ पर है, ठीक है, और मान लो यहाँ पर सात से छोटा कोई नंबर जो कि चार है। ये एक बहुत ही हैप्पी ट्री है, इसको कोई दुनिया से मतलब नहीं है। ये सात और चार अपने में खुश हैं, एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और अकेले रहना पसंद करते हैं। लेकिन इनकी खुशी किसको बर्दाश्त नहीं होती है, मैं बताता हूँ किसको बर्दाश्त नहीं होती है। देखो ये तो एल है, ठीक है, तो उसको बर्दाश्त नहीं होती है, पाँच को बर्दाश्त नहीं होती है। पाँच कहता है मैं तुम दोनों के बीच में बनना चाहता हूँ। जो चार है वो कहता है मैं मैं सात से बहुत प्यार करता हूँ। पाँच कहता है कि मैं चार से प्यार करता हूँ, तो चार से मैं चिपकूंगा। सात बोल रहा है चार से मैं चिपकूंगा, चार बोल रहा है मैं सात से चिपकूंगा, लेकिन पाँच बोल रहा है कि यार मैं चार से चिपकूंगा, मैं चार के साथ चिपकना चाहता हूँ। अब क्या करें, पाँच की क्या दिक्कत समझ में नहीं मुझे आती यार, क्यों घुसना चाहता है वो, अब बस घुसना चाहता है। तो इसको अकोमोडेट करने के लिए हमें यहाँ पर इंसर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, insertion से पहले बैलेंस फैक्टर का मॉड वन, बैलेंस फैक्टर का मॉड ज़ीरो, सात और चार दोनों खुश, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पाँच आता है, कहता है यार मैं चार से चिपकना चाहता हूँ तो चिपकना चाहता हूँ, I don't know, पता नहीं यार क्यों चिपकना चाहता है, बस चिपकना चाहता है। और इस दुष्ट ने देखो क्या किया, इस दुष्ट ने देखो क्या किया, बैलेंस फैक्टर के मॉडों का क्या किया। अपना मॉड तो इसका बैलेंस फैक्टर का ज़ीरो है, दूसरों का मॉड जो है खराब कर दिया, कर दिया कि नहीं कर दिया, दूसरों का मॉड खराब कर दिया, अपना मॉड जो है ज़ीरो है, वाह भाई वाह, ठीक है, ये कर दिया। अब अच्छा, अगर कोई चार सात और पाँच मुझे देता मेरे जैसे इंसान को अगर आप दो जो कि दिल का बहुत साफ़ है तो वो कैसे ट्री बनाएगा? वो बनाएगा, अम, बीच वाला कौन है इन तीनों में से? नंबर पाँच, पाँच को बीच में रखेगा, सात को इधर रखेगा और उसी के साथ साथ वो चार को इधर रखेगा, ठीक है। कुछ इस तरह का ट्री बना कर देगा वो आपको। लेकिन यार यहाँ पर जो दुनिया होती है वो बहुत गोल होती है और दुनिया जो है खुश नहीं होती है। तो अब इसको ठीक करने के लिए मुझे डबल Rotation करना पड़ेगा इस तरह से। पहले मैं इधर Rotation करूँगा तो क्या होगा इस Rotation का नतीजा? क्या होगा नतीजा? नतीजा कुछ ये होगा, पाँच यहाँ आ जाएगा, चार यहाँ आ जाएगा। कुछ ऐसा समझ लो कि मांझा यहाँ पर बंधा हुआ है, ठीक है, जिसे पतंग उड़ाते हैं वो वाला मांझा। और क्या हुआ, ये मांझा यहाँ बंधा हुआ है और चार को खींचा तो पाँच तो ऊपर को आएगा ना, खींचा और पाँच इधर खींच दिया गया, ठीक है। अब ये ऐसे आ गया और ये ट्री कुछ ऐसा बन गया, ठीक है, जो कि बिल्कुल भी एक अच्छी चीज़ नहीं है। ये, ये, ये ट्री तो यहाँ पर इस तरह से अगर आप बनाओ सात पाँच चार, तो सात से छोटा पाँच, पाँच से छोटा चार, कोई मतलब ही नहीं है ये करने का, क्योंकि अभी भी ये ट्री संतुष्ट नहीं हुआ है। ये ट्री के बैलेंस फैक्टर्स, सात का बैलेंस फैक्टर का मॉड अब भी टू है, बिल्कुल भी खुश नहीं है सात, ठीक है। तो सात को खुश करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक Rotation और करना पड़ेगा इस दिशा में, इस दिशा में Rotation करना पड़ेगा। ये बस मैं आपको बता रहा हूँ। देखो आइडियली हमारा जो गोल है वो ये है, ठीक है। क्या है हमारा गोल? ये है। तो यहाँ से हमें यहाँ पर आना है, ठीक है, हमें ये अचीव करना है। और ये अचीव करने के लिए हमने यहाँ पर जो Rotation थे वो, वो हमने ऐसा नहीं कि लेफ्ट और राइट में Rotation किया, वो तो हमने उल्टा किया। सबसे पहले हमने क्या किया, हमने सबसे पहले यहाँ पर इस दिशा में Rotation किया, जो कि था हमारा क्या, हमारा एंटी क्लॉकवाइज था, ठीक है, और ये क्लॉकवाइज था, ठीक है। लेकिन हमारा जो insertion हुआ वो हुआ पहले लेफ्ट की साइड के राइट वाले, अ, साइड में insertion हुआ, ठीक है। तो एल आर Rotation इसको इसलिए बोला जाता है। तो I hope कि ये समझ में आ गया आपको कि ये Rotation किस तरह से किया जाता है। अब आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि अगर ट्री बड़ा हुआ तब क्या करेंगे, अगर बीच में फंसे हुए हैं दो तीन नोड तब क्या करेंगे। आपके दिमाग में सवाल आ रहे होंगे कि यार अभी तो यार Rotation कर दिया, लेकिन अगर ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स ट्री होता तब कैसे करते। पहले ये समझ लो, वो भी बताऊंगा, वो भी बताऊंगा, उसके लिए ये थोड़ा समझना ज़रूरी है। तो ये हमारा गोल था, हम इस तक ऐसे पहुँचे। यहाँ देखो एक Rotation इधर किया, एक Rotation इधर किया और पहुँच गए, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पर आखिरी Rotation जो कि बहुत आसान है यार, क्यों बता रहा हूँ मैं, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पर सात, क्योंकि यार ये तो ऑलरेडी आप लोग को आ ही गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से बताऊंगा, बहुत तेज़ बताऊंगा, बहुत तेज़। ये राइट है और इसके लेफ्ट में मुझे insertion करना है। ग्यारह से छोटा कोई ऐसा नंबर बताओ जो सात से बड़ा हो, दस, ठीक है।
ये हमारा ट्री है, तो आर एल Rotation, ठीक है। आइडल ट्री क्या बनेगा? आइडल ट्री यहाँ पर बीच वाला कौन है तीनों में से? दस है, दस बीच में आएगा इस तरह से, और उसके बाद क्या होगा, दस से छोटा कौन है? सात है, और दस से बड़ा कौन है? ग्यारह है, तो ये इस तरह से बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा यार, कोई उसमें, अ, ऐसी कोई बात ही नहीं है कि नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये दस सात ग्यारह इस तरह से यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि कौन सी Rotation के बाद ये बने, तो आप क्या करें, सबसे पहले दस को बीच में लेकर आएँ, ये इस तरह से करके, ये Rotation करके सात यहाँ पर आ जाएगा, इसके बाद यहाँ पर दस आ जाएगा, यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा। और हर स्टेप में बनने वाला ट्री एक वैलिड ट्री है, ठीक है। हर स्टेप में बनने वाला ट्री, ये जो एक, एक Rotation के बाद जो ट्री बना वो एक वैलिड ट्री है, ठीक है। अब क्या करूँगा मैं, इसको ठीक करने के लिए इस दिशा में Rotation कर दूंगा, ठीक है। और ये कैसा बन जाएगा, कुछ ऐसा बन जाएगा। देखते हैं कि क्या ये हमारा आइडियल ट्री ही है कि नहीं है। ओ यस, ये हमारा आइडियल ट्री है, ये, ये तो हमारा आइडियल ट्री है, और हमारा जो गोल है वो अचीव हो चुका है। ये दोनों तो जुड़वा भाई निकले। जी हाँ, आर एल Rotation के बाद आपको वही मिलेगा, ज़्यादा खुश होने वाली बात नहीं है। तो ये था बहुत ही सिंपल सा, अ, Rotation करने का तरीका। क्यों कर रहे हैं Rotation, क्यों कर रहे हैं यार? इसलिए कर रहे हैं ताकि एक बाइनरी सर्च ट्री को AVL tree बना सकें। क्यों बना रहे हैं बाइनरी सर्च ट्री को AVL tree? ताकि कोई हमें ऐसा ट्री ना पकड़ाए जिसमें सारे nodes लेफ्ट की तरफ हैं या सारे nodes राइट की तरफ हैं, लेफ्ट की तरफ है राइट की तरफ है, लेफ्ट की तरफ है राइट की तरफ है। नहीं, हमें चाहिए एक पूरा बैलेंस्ड सर्च ट्री जिसको देखकर हमारी आत्मा तृप्त हो जाए, हमारी आंखों को आनंद मिल जाए और हमारी सर्चिंग जो है वो इफेक्टिव हो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि ये कॉम्प्लेक्स ट्री के अंदर ये तीनों, ये चारों तरह के Rotations कैसे करने हैं। तीन नहीं चार हैं ये, ये एक्चुअली हैं दो। मैं क्यों कह रहा हूँ ये दो हैं? क्योंकि एल एल और आर आर एक तरह से ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है, क्योंकि यार Rotation, बस Rotation की डायरेक्शन अलग है, बाकी ऑलमोस्ट मैं कहूँगा आइडेंटिकल है, बहुत सिमिलर है। एल आर और आर एल बहुत ज़्यादा सिमिलर है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो ये था Rotation in AVL tree using three nodes, ठीक है। हमने सिर्फ तीन nodes लिए हैं। अब ये मत कहना कि यार पूरे ट्री का दिखा दो, क्योंकि अगले वीडियो में वो मैं दिखाने वाला हूँ। एक ही साथ मैं पूरे ट्री का स्टार्ट नहीं कर सकता। अ, यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि एक टॉपिक अगर मैं बता रहा हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आए। सो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगले वीडियो में मिलते हैं और वहाँ पर कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स Rotations करेंगे। वो Rotations कॉम्प्लेक्स आपके लिए नहीं रहेंगे, क्योंकि वो तो मैं आपको ईजी करवा ही दूंगा। वो Rotations कॉम्प्लेक्स रहेंगे औरों के लिए, और आप ऐसे करोगे। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.